गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, 12 जून 2021 की इस Current Affairs की वीडियो में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन जो कि आपके सामने है। भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर महेश कुमार जैन का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही होगा, दो साल के लिए। देखिए, इस प्रकार के क्वेश्चन जब भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो मान लेते हैं कि इसका आंसर आपको नहीं पता है, ठीक है, लेकिन अगर कॉमन सेंस वाली अगर बात होती है, अगर इसको आपको सही करना मतलब इस ऑप्शन को टिक करना ज़रूरी है इस प्रश्न को, तो आप चांस अगर लेना चाहें, जिसको तुक्का बोलते हैं, तो आप एक साल या दो साल वाले ऑप्शन पर चांस ले सकते हैं, क्योंकि जब भी किसी का कार्यकाल बढ़ाया जाता है तो चार साल या पाँच साल के लिए नहीं बढ़ाया जाता है, मतलब कम से कम ड्यूरेशन का ही बढ़ाया जाता है, है ना। तो या तो कभी-कभी एक साल, कभी-कभी दो साल ऐसे ही बढ़ाया जाता है, तो आप रिस्क ले सकते हैं। ये मैंने एक अलग से बात बताई, ठीक है, समझ पा रहे होंगे जो मैं कहना चाह रहा हूँ। अगला है, आ, निम्न में से किस राज्य सरकार ने असंगठित क्षेत्रों के श्रमिकों के लिए ई निर्माण पोर्टल एवं मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही है, गुजरात। अब देखिए, गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी, जिनके द्वारा ये चीज़ किया गया, लेकिन गुजरात की राजधानी कहाँ पर है इस चीज़ को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ठीक ना। चलिए अगला है, विश्व बैंक ने भारत की अर्थव्यवस्था को 2022 में कितने प्रतिशत की दर से बढ़ाने, बढ़ने का अनुमान लगाया है? विश्व बैंक ने, है ना। तो विश्व बैंक ने जो अनुमान लगाया है वो लगाया है कि 7.5% की दर से बढ़ेगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर जस्टिस संजय यादव को नियुक्त किया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्यमंत्री, सॉरी, कार्यवाहक मुख्य न्यायमूर्ति संजय यादव को यहीं का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। देखिए, जस्टिस यादव ने एमपी यानी कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के वकील के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। अगला है, भारतीय रिजर्व बैंक के चंद्रशेखर घोष को तीन साल की अवधि के लिए किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त करने को मंजूरी दे दी गई है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है, बंधन बैंक। लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने अब विदेशी प्रतिबंधों के खिलाफ एक नया कानून पारित किया है? तो ये है चीन, है ना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। देखिए, चीन लंबे समय से व्यापार पर प्रतिबंध के माध्यम से अमेरिकी कानून के अतिरिक्त क्षेत्राधिकार के बारे में शिकायत कर रहा था। आज के लिए इतने Current Affairs के क्वेश्चन। बाकी चीज़ों के लिए आप टेलीग्राम पर हमें ज़रूर फॉलो करें, द Sudheer Pandey सर्च करके वहाँ पर क्विज और पीडीएफ आपको मिल जाएगी। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।